फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ऐसी मिठाई की रेसिपी जो लोग मिठाई तो बनाना चाहते हैं पर नहीं बना पाते हैं, उन लोगों के लिए एकदम परफेक्ट रेसिपी है ये। बनाने में इतनी ज़्यादा आसान है कि अगर आपने कभी मिठाई नहीं भी बनाई है और पहली बार बना रहे हैं तो भी आप इस मिठाई को एकदम परफेक्ट बना सकते हैं। सिर्फ दो से तीन सामान में ही ये मिठाई बनकर तैयार होती है। इसमें ना तो मावा का, ना दूध का, ना घी का और ना ही पनीर वगैरह का इस्तेमाल करेंगे। इसे पकाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ दो मिनट में bina gas jalaye आप इसे बना लेंगे। बिल्कुल परफेक्ट एक एक पीस बनकर तैयार होगा और आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर मुंह में जाते ही घुल जाती है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और इस मिठाई को त्यौहार में या जब भी आपका मीठा खाने का मन हो तो ज़रूर से ट्राई करिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स, आपसे मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो ज़रूर से लाइक करिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे इस मिठाई को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर मिक्सी का जार लिया है। इसमें हम सबसे पहले चीनी डालेंगे। चीनी को हमें पीसना है, तो मैंने यहाँ पर एक चौथाई कप चीनी ली है या फिर छोटे वाले चम्मच से छः से सात चम्मच चीनी लेना है। तो इस मिठाई में हम बहुत कम चीनी का इस्तेमाल करेंगे। मैं यहाँ पे एक चौथाई कप ले रही हूँ। आप थोड़ा ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो थोड़ी सी चीनी की मात्रा बढ़ा सकते हैं, लगभग एक से दो चम्मच चीनी इसमें और ऐड कर सकते हैं। और फ्लेवर के लिए मैं यहाँ पर दो इलायची ऐड कर रही हूँ। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इलायची से इस मिठाई में। तो यहाँ पर इलायची और चीनी को हमें बढ़िया से पीस लेना है। तो यहाँ पर अगर आपको लगे कि चीनी अच्छे से नहीं पीसी है, चीनी के दाने साबुत रह गए हैं, तो आप इसे एक बार ज़रूर से छान लीजिएगा, क्योंकि हमें मिठाई को पकाना नहीं है, bina gas jalaye बना रहे हैं। तो आपको यहाँ पर एकदम चीनी का फाइन पाउडर चाहिए। तो एक बाउल पर छन्नी रखेंगे और इस चीनी के पाउडर को इसमें डालकर अच्छे से छान लेंगे। तो यहाँ पर चीनी के दाने या इलायची के छिलके हैं वो निकल जाएंगे। तो इस तरह से हमें इस पाउडर को छान लेना है। तो यहाँ पर हमारा एकदम फाइन सा पाउडर बनकर तैयार हो गया है। तो इस तरह का एकदम फाइन सा पाउडर चाहिए हमें इस मिठाई के लिए। तो ये पाउडर बनकर तैयार हो गया है। अब इसे साइड में रख देंगे। तो यहाँ पर इस रेसिपी को बनाएंगे ब्रेड से। तो यहाँ पर मैंने सात से आठ ब्रेड के स्लाइस लिए हैं। यहाँ पर मैंने वाइट ब्रेड लिया है, आप ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। ब्रेड से बनाएंगे फ्रेंड्स, लेकिन यकीन मानिए इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है कि सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है और इंस्टेंट बनकर तैयार हो जाती है ये मिठाई।
तो हमें सबसे पहले ब्रेड के जो किनारे हैं उनको कट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं इसे काटने के लिए सीज़र का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे चाकू से भी काट सकती हैं। मैंने किचन में एक अलग से सीज़र रखा हुआ है। इस तरह का किचन का जो भी काम होता है मैं इसी चाकू से करती हूँ। आप इसे चाकू से भी कॉर्नर को निकाल सकते हैं, उससे भी इजीली निकल जाता है। तो इसी तरह इसके किनारों को निकाल देते हैं। कॉर्नर को इसलिए निकाल देना है क्योंकि इससे टेस्ट में ज़्यादा अंतर नहीं आएगा, लेकिन थोड़ा सा कलर में डिफरेंस आ जाता है। तो यहाँ पर मैंने सारे ब्रेड के स्लाइस के कॉर्नर को निकाल लिया है और जो ब्रेड के किनारे बच गए हैं उन्हें आप चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं या पकोड़े बना सकते हैं या फिर ब्रेड क्रम्स बनाकर किसी भी रेसिपी पर जैसे कि टिक्की वगैरह बनाने में भी इसका यूज़ कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर वही वाला जार लेंगे जिसमें हमने चीनी को पीसा था और ब्रेड के छोटे छोटे टुकड़े करके इस जार में डालेंगे। इन्हें हमें पीसना है, इसका हमें फ़ाइन सा पाउडर बनाना है, जितना आपसे हो सके उतना फ़ाइन सा पाउडर बनाना है। तो मैंने इसे पल्स मोड पर ऑन ऑफ करते हुए पीस लिया है, जिससे ये आसानी से पिस जाता है। तो फ्रेंड्स, ये मिठाई ज़रूर से बनाइएगा, सच में बता रही हूँ, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो ये देखिए, ब्रेड का जो पाउडर है हमने बनाकर तैयार कर लिया है। अब इसे उसी बाउल में जिसमें हमने चीनी को छान कर रखा है उसमें इस ब्रेड के पाउडर को डाल देंगे और चीनी और ब्रेड को हमें अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेना है। तो जब हम इसे इस तरीके से मिक्स करेंगे तो ब्रेड में हल्का सा मॉइस्चर होता है और जब हम लोग चीनी को मिक्स करते हैं किसी भी चीज़ के साथ तो चीनी का हल्का सा मॉइस्चर निकलता है। तो पहले आप जितना हो सके इस तरीके से मिक्स कर लीजिएगा। तो दोनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। उसके बाद मैं यहाँ पे एक कप मिल्क पाउडर इसमें डाल रही हूँ। तो आप इसमें मिल्क पाउडर आधा कप भी डाल सकते हैं, लेकिन एक कप मिल्क पाउडर डालने से इसमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट आया था। तो अभी हमें मिल्क पाउडर, चीनी और ब्रेड पाउडर को अच्छे से पहले मिक्स करना है ताकि ये जितना हो सके अच्छे से मिक्स हो जाए, मतलब एकदम क्रम्बली सा हो जाएगा। तो अभी आपको ये बिल्कुल पनीर की तरह दिख रहा होगा, आप देख सकते हैं। जैसे पनीर को क्रश कर किया जाता है वैसा ही आपको ये दिखाई देगा। तो ये देखिए, ये बनने लगा है, मतलब बाइंड हो, सा होने लगा है। तो सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसे हम साइड में रख देंगे। तो अभी यहाँ पर मैंने लिया है ये दूध, जिसके ऊपर मलाई जम गई है। जैसे हम लोग दूध उबाल कर फ्रिज में रख देते हैं तो इसके ऊपर इस तरह से मलाई आ जाती है। तो इसी मलाई का यूज़ हम इस मिठाई में करेंगे ताकि इसका जो टेक्सचर है वो एकदम क्रीमी आए मिठाई में।
तो फ्रेंड्स देखिए, आपको कुछ तो ऐसी फ्लेवरफुल या मिठाई का अच्छा टेक्सचर देने वाली चीज़ें डालनी पड़ेगी, तभी आपकी मिठाई का टेस्ट आएगा। अगर आप ऐसे ही मिठाई बना देंगे तो मिठाई का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। फिर भी आप इस तरीके से घर पर मिठाई बनाएंगे तो सस्ती भी पड़ेगी और बाज़ार की मिठाई से अच्छी भी होती है। तो आप इस तरीके से instant mithai बनाना सीख जाएंगे तो आसानी से मिठाई मिनटों में बना सकते हैं। आप मिठाइयों को हमेशा घर पर बनाकर ट्राई किया करें। जैसे कि आपके घर में जो भी सामान अवेलेबल हो उससे आप मिठाई बना सकते हैं। कई तरह की मिठाई मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर रखी है, उसमें से देखकर आप आसानी से घर पर मिठाई बना सकते हैं। कभी भी कोई भी मेहमान आए या फिर मीठा खाने का मन हो तो आप इन्हें इंस्टेंट बना सकते हैं। तो अभी यहाँ पर मैंने जो मलाई ली है उसे थोड़ा-थोड़ा करके, यानी कि एक से दो चम्मच डालते हुए डो बनाकर तैयार करना है। एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे और इसका एकदम सॉफ्ट सा डो बनाकर तैयार करेंगे। तो जैसे कि मैंने इसमें मलाई डाली है, आप मलाई नहीं डालना चाहते हैं तो आप दूध भी डाल सकते हैं, उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा डो है बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट बन गया है और बिल्कुल परफेक्ट बना है। चार से पाँच चम्मच के लगभग मैंने इसमें मलाई ऐड की है। तो अभी हमें इस तरह से एक कंटेनर लेना है। मैं यहाँ पर आइसक्रीम का एक खाली कंटेनर ले रही हूँ। आप स्टील, एल्यूमिनियम या फिर प्लास्टिक का खाली डिब्बा भी ले सकते हैं इसे सेट करने के लिए। अब इस पर मैंने हल्का सा घी से ग्रीस कर लिया है। अब इस पर बटर पेपर लगा देंगे। बटर पेपर लगाने से मिठाई आसानी से कंटेनर से निकल जाती है, तो इसे भी ग्रीस कर लेते हैं। अब हमने जो डो बना कर रखा है उसे इसमें डाल देंगे और अच्छे तरीके से इसे सेट कर देंगे। तो पहले इसे आप हाथ से अच्छे तरीके से सेट कर दीजिए, फिर इस तरीके से कोई भी चम्मच ले लीजिए, उसे इस तरीके से दबा दबा कर इस तरीके से इसे सेट कर दीजिए। तो ये बड़ी ही आसानी से सेट हो जाएगा। अब इसे आप केवल 10 मिनट फ्रिज में सेट होने के लिए रख दीजिए। तो यहाँ पर लगभग 10 मिनट हो गए हैं। इसके बाद हम इसे फ्रिज से निकाल लेंगे और इसे डीमोल्ड कर लेंगे। बटर पेपर लगाने से ये आसानी से कंटेनर से निकल जाता है। तो जैसे हम मावा पनीर की मिठाई बनाते हैं उसी तरह की ये मिठाई बनकर तैयार हुई है। तो अभी मैं बिल्कुल इसे मार्केट का लुक देने के लिए चांदी का वर्क लगा रही हूँ। ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है, आप अपने हिसाब से इसे डेकोरेट कर सकते हैं या फिर आप इस पर कोई भी ड्राई फ्रूट्स काट कर लगा सकते हैं, ये दिखने में और भी मज़ेदार दिखेगी। या फिर आप इसे ऐसे ही सिंपल रख सकते हैं। तो अभी हम इसे कट कर लेते हैं। मैं इसके थोड़े मोटे पीसेस काट रही हूँ, आप इसे अपने हिसाब से किसी भी शेप में कट कर सकते हैं।
तो अभी मैं इस चौकोर मिठाई को इस तरीके से तिरछा कट कर लूँगी ताकि ये दिखने में और भी सुंदर दिखे। तो आप देख सकते हैं इस मिठाई का टेक्सचर, इसके आगे जो मार्केट की मिठाई है वो भी फेल हो जाएगी। तो मैंने इस मिठाई को थोड़े से पिस्ता और केसर से सजा दिया है। इस मिठाई को आप चार से पाँच दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं फ्रिज में, ये ख़राब नहीं होती है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी ये सिंपल और instant mithai की रेसिपी, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फिर मिलते हैं इसी तरह की नई नई रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए बाय।